जुको हर अंकल के वज़े से मैंने ड़ी जान गये और में इच्छी हजार वार वरोंगी चला चिला कर वरोंगी की बस राषी बस, बस राषी राषी जोगर, काईसा लोग, क्या हुआ है? काकुष, राशी के दिमाग में ये बात बैठ गई है कि मैंने दिलिप को आग में धखेला, इसलिए उसकी जान कई हरी दिवाँ उसे लगता है कि मैं पुष्पा को पसंद करता हूँ, इसलिए मैंने दिलिप को रास्ते से अखनाया है सदमा लगने के कारण रास्य का दिमाग ठिकाने पर नहीं है, इसलिए वो कुछ भी बोल रही है जो कही है तो उसकी बात को दिल पर मतले? कैसे दिल पर नहीं हूँ पुष्पा मैं तुझे बाने के लिए दिलिप को मारूंगा इतने समय राशी रही है मेरे साथ, इतना ही पहचाना उसने मुझे मैं सच कह रहा हूँ पुष्पा, मैंने दिलिप को बचाने की बहुत कोशिश की सच कह रहा हूँ मैं तू किसे सभाई दे रहा है? मुझे? एडोबा, तुझे सभाई देने की कोई जरूरती है क्योंकि मुझको तुछ पर अपने से जादा विस्वास है मैं जानती हूँ तू ऐसा करी नहीं सकता लेकिन राशी तो मानती है ना कि मैंना ऐसा किया अरे, उसे को इगरत पे मियो गई जुगल? कि मैं जानती है कि लागो जाइ जाइके पूले खूले जाइके लाइके ऑनी में है मैं आपको अलविदा नहीं कहूंगे डार, तब तक नहीं, जब तक आपके खूनी को उसके किये के सजा नहीं मिलती, मैं इंसाफ के लिए लड़ूंगी, छोड़ूंगी नहीं उन्हें आपके जन्हें कि यह जश्वी जी एमेले पादिल साभ ने इस केस की तहकिकात आपको सोपने का फेंसला किया है उपर से ओडर है मैंडम जॉबीस घंडे के अंदर इसका रिजल्ट चाहिए शुर मैंने इस केस की पूरी स्टड़ी कर लिया मिस्पेक्टर मनों से बात हो गए मेरे इस बारे म मुझे अपने तरीके से कुछ पुछ पुछ ताच करनी होगी तेन आ विल कम बेक तो यू अंदस जी थैंक यू चलो अंदस बाक ot यू आड़ा है तिज्जेश्विम्या, मुझे आपसे कुछ बात करने हैं. हाँ, रैश्विय, बोलो. जुगलंकले वाराएवेरी डाड को. और जुगल, एरिस्ट भी हो चुका है, अब तो बात कोट तर भी जाएगी, देख, पुछवा, जो हुआ है, उसे बूल जाएगा, और अब आगे क्या करना है, उसके बारे में सोच, जुगल को छुड़वाना है ना, तो एक अच्छे वकिल की जरुवत पर दोड़ाएगा, बात तो सही है तेरी, जो हो गया उसे बतल तो नहीं सकता है, पर आगे और बुरा ना हो ये देखना है, मैं देवी सिंग जी से मिलकर आते हूँ, चल बापोद्रा भी चलते है साथ मैं, आग किसने लगए पता चला, अब तक तो नहीं, लेकिन जल्दी पता चल जाएगा, चल, चल, तित्ती, मम्ही का है? मा और बापोद्रा का का देवी ची से मिलने खाया है, अभी सफिला काखे ने बताया ने मुझे, अश्वेन, तुम्हें क्या लगता है? राशी ने जो कहा हो... नहीं दिरती, राशी ने जो कहा है... जुगल जी अपना नहीं कर सकते हैं... राशी इतना विश्वास करें... और वह जूर भी क्यों बोलेगी? अगर बताओं तो मुझे कुछ समझ में नहीं हारा है... जुगल काको को पूलिस अपने गए... क्या वों graders कभी वापस में आएंगे?! मुझे अच्छा नहीं लग राए स्वारा... नाराज नहीं होते है... उदास नहीं होते... जुगल जी आ नहीं है... हमे भी अच्छा नहीं लग राए... बोलिस अंकल कुछ सवाल पूछ के उनको छोड़ देंगे हम उने घर ले आएंगे, ओके? ओके ओर नो, इसके छोटी खुल गए प्लीस बना दो अभी बना देते हो रबर बैट छोटी हो गई तयार आराम से थांके तो बोलो थांके यू वो, हम इतनी रात को आपको बरिसा नहीं करना जाते थे पर देवी सी जी से मिला बहुत ज़रूरी है देवी जी तो अस्ट्रेलिया गई है अपनी बेटी के पास वहां उनकी एक कॉन्फरेंस भी है तो कब तक वापस आएंगी? एक हफते के बाद चार दिन के बाद कॉन्फरेंस है वह अटेंड करके आ जाएंगी वैसे देवी जी को इस केस के बारे में मालूम है फोन पे बात हुई थी आप यहांएंगी वो इस बात को भी जानती थी उन्होंने मुझे कहा था कि अगर पुष्पाजी आएं तो उनसे डेटेल्स लेकर बेल करा देना और आगे की डेट ले लेना ताकि वह वापस आकर बाकी फॉर्मालिटीज कर सके भगवान पला करे उनका आप एक काम कीजिए जो कुछ भी हुआ उसकी डिटेल्स आप मुझे बता दीजिए और यो ट्रांस्क्रिप्ट दीजिए मैं मैं तक पहुंचा दूँगा यह वाले साही वीला वो रेस्टरूंट जह हम लोगोने पार्टी रखे दी थानक्यू तो आपका ज़िस थानक्यू तो आपका ज़िस थानक्यू क्या कर रहा है इस मेने का हिसाब जोड़ रहा था कितने ट्रिप्स हुए वे गहरा है पापा का रेकॉर्ड भी देख रहा था मैं यह देख एक महीने में उन्होंने 935 किलोमेटर ड्राइब किया है चराग मुझसे स्यादा ट्रिप्स की है पापा मैं बद्लाओ तो आ रहा था साफ दिखता भी था इसमें एक लोकेशन काफी बार दिखा रहा है भाई पापा का कोई फिक्स्ट कस्टमर होगा नए फिक्स कस्टमर नहीं हो सकता है ताइमिंग हर बार डिफेंट है और सकता है कि यह कोई स्पेशल आदमी हो पापा का इस कस्टमर के साथ बहुत बार आना जाना हो रहा था ता हो सकता है इस कस्टमर से आमें कोई इंपरमेशन मिल जाए इस पर चोटी से छोटी इंफरमेशन अमारे लिए बड़े काम की हो सती है झाले इंपरमेशन अमारे इंपर स्टमर के यह कोई बारा आना है